नवरात्र की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ और आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. नवरात्र के दिनों में लोग तंत्र क्रियाएँ करते हैं। तांत्रिक क्रिया जो जीवन में मुश्किलों को बढ़ा देता है। आज हम तमाम मुश्किलों से बाहर निकलने के लिए आप घर के मुख्य दरवाजे के बाहर क्या टांगे कि आप और आपका परिवार सुरक्षित रहे। कई बार दुश्मन बहुत परेशान करते हैं, यानी आपकी लोग तरक्की से जलते हैं बेवजह, कहीं कुछ नहीं है लेकिन कोई किसी की खुशी देख ही नहीं सकता। शायद आजकल का ज़माना ही कुछ ऐसा हो गया, पर आप चाहते हैं आप सेफ रहें, आपके परिवार सुरक्षित रहें, तो नए साल के पहले दिन, जैसे कि इस बार नए साल का पहला दिन बहुत ही खूबसूरत सा संयोग और सैटरडे यानी शनिवार का दिन, अब इस दिन जो भी प्रयोग करेंगे ना वो फलेगा, तो इसलिए इस दिन आप जरूर ये प्रयोग कर लें। कई बार जीवन में सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं होता है। आपके घर में सब कुछ है लेकिन आपको लगेगा जैसे आपके पास कुछ नहीं है, तो ये एहसास मात्र ही आपको डरा देता है। तो जब ये समझिए कि जब आप सच में मुश्किल में रहेंगे तब क्या होगा। तो इन तमाम मुश्किलों में आप ना पड़ें, क्योंकि अक्सर क्या होता है आपकी तरक्की से लोग जलते हैं। लोग, लोग कोई भी हो सकता है, कभी-कभी तो आपके खुद के रिश्तेदार ही जलते हैं, कभी पड़ोसी जलते हैं, क्योंकि उनसे आपकी खुशी बर्दाश्त नहीं हो पाती और इस कारण लोग तंत्र क्रियाएं कर देते हैं। और तंत्र क्रियाएं ज़्यादातर अमावस्या तिथि को या शनिवार रविवार के दिन किया जाता है, या फिर किसी ऐसी काली रात के दिन जब लोग तंत्र क्रियाओं को सिद्ध करते हैं। आप चाहते हैं धन भी आए, मुश्किलें दूर हो जाए, क्योंकि कई बार पूजा पाठ करने के बाद भी सफलता नहीं मिलता। तब इन सभी मुश्किलों से बाहर निकलने के लिए अगर किसी ने कुछ तंत्र क्रियाएं किए हैं आपके ऊपर, तो उन क्रियाओं को समाप्त करने के लिए एक छोटा सा प्रयोग कीजिए। बहुत सिंपल है। हमारे तंत्र शास्त्र में बहुत तरह के पेड़ पौधे जो हमारे आसपास तो हैं पर हम उनके बारे में नहीं जानते हैं, इसलिए हम उन चीज़ों से अछूते रह जाते हैं। तो आज जो हम आपको प्रयोग बताएंगे, उस पौधे की जड़ से बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं, लेकिन आज हम जानेंगे कि अपने घर के मुख्य दरवाजे पर कैसे और कब लटकाएं कि आपके ऊपर लोग टोने टोटके ना कर पाएं, तंत्र क्रियाएं ना कर पाएं, घर में रहने वाले लोग सुरक्षित रहें, बरकत होती रहे और खुशियां भर भर कराएं, जिस पर आपका हक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो सफ़ेद कलर का आंकड़े का पौधा, याद रखिए दो कलर में आता है, एक बैगनी एक सफ़ेद। जो सफ़ेद पौधा है आप पहले से ही देख कर रखिए कि कहाँ पर है।
जैसे कि आपको शनिवार या रविवार के दिन ये प्रयोग करना है, या फिर आप किसी भी अमावस्या तिथि को कर सकते हैं। एक दिन पहले उस पौधे के पास एक सुपारी, एक सिक्का और जल लेकर जाएं। जल आप बॉटल में भी ले आ सकते हैं। पहले पौधे में जल डालें, सुपारी सिक्का वहां रख दें पौधे के पास और फिर पौधे से बोलिए, अपना परिचय दीजिए, आप कौन हैं, कहाँ से आए हैं, आपके माता-पिता कौन हैं, आप क्या चाहते हैं। इसके बाद उनको प्रणाम करके बोलिए, हम आपको कल लेने आएंगे, आप हमारे साथ चलिएगा और हमारी मनोरथ पूरी कीजिएगा। और अगले दिन आप उस पौधे के पास जाएं और थोड़ा सा जड़ तोड़ कर ले आएं। याद रखिए, तोड़ कर, उखाड़ना नहीं है पौधा, थोड़ा सा तोड़ कर ले आएं। किसी भी काला कपड़ा में या काला धागा के सहारे बांधकर घर के मुख्य दरवाजे के बाहर ऐसे लटकाएं कि लोगों को आते जाते नजर पड़े। तंत्र क्रियाएं भी असर नहीं करेगी और किसी ने कुछ किया है तो वापस उसी के पास चला जाएगा।
एक और ख़ास बात देखिए, चूँकि शनिवार का दिन है तो आप सुबह सुबह दरवाज़ा खोलते ही, याद रखिए सुबह सुबह दरवाज़ा खोलते ही सबसे पहले मुख्य दरवाजे पर पानी ज़रूर डालेंगे, ताकि किसी ने कुछ किया होगा वापस उसके घर ही जाएगा। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।